दोस्तों नमस्कार, अगर आप HDFC Bank में खाता खोलने की सोच रहे हैं और आप कंफ्यूजन में हैं कि आपको HDFC Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं, तो पाँच मिनट के लिए मेरे इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप ये बड़े अच्छे तरीके से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको HDFC Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं। इस वीडियो में मैं आपको HDFC Bank के सेविंग अकाउंट की पूरी जानकारी देने वाला हूं। क्या-क्या इस अकाउंट में आपको फीचर मिलती हैं, क्या आपको अकाउंट खोलने के बाद फ़ायदे होंगे और क्या इसके नुकसान रहेंगे, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको मिलने वाली है। और लास्ट में आपको मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा कि आपको HDFC Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप HDFC Bank में खाता खोलने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन सेविंग अकाउंट के बारे में मिल जाएगी, जिसके बाद आप बड़े अच्छे से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको खाता खोलना चाहिए या नहीं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं यहां पर एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। इस वीडियो में जो आपको जानकारी देने वाला हूं वो मैंने यहां पर HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट से ली है। अगर इन केस बैंक अपने भविष्य में जाकर कोई भी सेविंग अकाउंट में कोई फीचर में या फिर चार्जेस में बदलाव करता है तो उसके लिए हमारा चैनल रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, हमारी कोई भी जिम्मेवारी नहीं होगी। अगर आपको फ्रेश जानकारी चाहिए तो आप बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, तो आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो देखने के बाद अकाउंट खोलने का मन करे तो आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, कैसे खाता खोलते हैं। और अगर आप खाता खुद खोल लेते हैं तो आपको वहां पर अप्लाई करने का लिंक भी मिल जाएगा, तो आप वहां पर उस लिंक को फॉलो करके आप खाता भी खोल सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम सबसे पहले सेविंग अकाउंट का रिव्यू कर लेते हैं, क्या-क्या आपको फ़ायदे मिलेंगे और क्या-क्या नुकसान रहेंगे। आइए इसको हम डिटेल में कवर कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम HDFC Bank में सेविंग अकाउंट ओपन करने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट होंगे इसके बारे में सबसे पहले हम अच्छे से जान लेते हैं। अगर आप HDFC Bank में सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको डेबिट कार्ड और चेकबुक की फैसिलिटी भी मिलती है। यहाँ पर आप अपने अकाउंट को मैनेज करने के लिए डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एटीएम मशीन से आप पैसे निकलवा सकते हैं। यहाँ पर बैंक जो है आपको एक लाख रुपए तक का कैश विड्रॉल करने वाला एटीएम कार्ड जारी करके देता है। यहाँ पर अगर बात करें चेकबुक की तो यहाँ पर आपको 25 लीफ की चेकबुक इशू करके दी जाती है, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आती है। जब आप अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपकी welcome kit में आपको बैंक की पासबुक भी देखने को मिल जाती है और तीन चीज़ें आपके घर के ऊपर डिलीवर करवाई जाती हैं, एक एटीएम कार्ड, एक आपकी चेकबुक और यहाँ पर एक पासबुक आपको भेज दी जाती है। तो यहाँ पर बैंक जब आपका सेविंग अकाउंट ओपन करता है तो आपको यहाँ पर ये तीन चीज़ों को यहाँ welcome kit में आपको भेज देता है। आप दोस्तों दूसरे बेनिफिट की बात करते हैं, यहाँ पर यूटिलिटी बिल पेमेंट की। अगर आप अपने घर के बिल बाज़ार में जाकर पे करते हैं तो अब आपको बाज़ार जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप सारा ये HDFC bank account से मैनेज कर सकते हैं। आप मोबाइल बैंकिंग के थ्रू यहाँ पर सारे बिल का ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं, आप रिचार्जेस भी कर सकते हैं और अपने घर के बिल भी आप यूटिलिटी बिल पेमेंट इसमें कर सकते हैं। आपको यहाँ पर HDFC Bank में अकाउंट खोलने के बाद ये सारी ऑप्शन मिल जाती हैं, आप जिसके थ्रू यहाँ पर बिल का भुगतान भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर किसी भी शॉप पे जाने की ज़रूरत नहीं है, आपका ये सेविंग अकाउंट एक तरह शॉप का काम करता है।
आप बात करें अगले बेनिफिट की तो यहाँ पर आपको अकाउंट खोलने के बाद मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा मिलती है, जिसके माध्यम से आप इंस्टेंट यहाँ पर बैंकिंग कर सकते हैं और आपको यहाँ पर इंस्टेंट पैसा ट्रांसफ़र करना है या फिर अपने अकाउंट में पैसा मंगवाना है तो आप यूपीआई आईडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंस्टेंट यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है विद इन सेकेंड। तो यहाँ पर आपको अकाउंट को मैनेज करने के लिए इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी दे दी जाती है, जिसके बाद आपका यहाँ पर बैंकिंग करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ज़्यादातर काम आजकल सभी लोग घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या पीसी लैपटॉप से बैंकिंग का काम निपटा लेते हैं। अब अगले बेनिफिट की बात कर लेते हैं। अगर आप अपनी स्टेटमेंट फिजिकल चाहते हैं तो आपके घर के एड्रेस पर भी मिल जाती है। अगर आप ईमेल के माध्यम से अगर आप एक्टिवेट करवाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर भी ईमेल के माध्यम से स्टेटमेंट बैंक द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है। यहाँ पर आपको एसएमएस अलर्ट की फीचर भी मिलती है, जिसमें यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन के ऊपर एसएमएस लगातार बैंक के द्वारा भेजे जाते हैं। अगर आप कोई भी पैसा डालते हैं या निकालते हैं तो आपको एसएमएस के जरिए बैंक सूचित करता है। तो ये जो है यहाँ पर फैसिलिटी जो है काफ़ी बैंक की अच्छी है। सेविंग अकाउंट में आपको ये सारी फैसिलिटीज़ नज़र आ जाएंगी। अब बात करते हैं लोन के बारे में। अगर आप सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं HDFC Bank में तो यहाँ पर HDFC Bank आपको पर्सनल लोन भी प्रोवाइड करता है। यहाँ पर आपको होम लोन भी दिया जाता है और आप बैंक से गोल्ड लोन भी ले सकते हैं। काफ़ी सारे लोन से संबंधित ऑफर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बैंक यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑफर देता ही रहता है समय समय पर। अगर आप यहाँ पर नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करेंगे तो आपको वहाँ पर ऑफर वाले सेक्शन में काफ़ी सारे ऑफर नज़र आते रहेंगे समय समय पर। जैसे जैसे आप यहाँ पर अकाउंट को मैनेज करते जाएंगे, अकाउंट में अच्छे पैसे रखते जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऑफर ज़्यादा से ज़्यादा बैंक के द्वारा दिए जाएंगे। आप मोबाइल बैंकिंग में अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप इंस्टेंट IMPS, RTGS आप 24/7 कर सकते हैं। आप दोस्तों अगले बेनिफिट की बात कर लेते हैं इंटरेस्ट रेट की। अगर आप HDFC Bank में खाता खोलते हैं, पैसे रखने के ऊपर आपको डिपॉजिट पे आपको यहाँ पर इंटरेस्ट बैंक के द्वारा दिया जाता है। अगर आप एफडी करवाते हैं तब भी आपको एफडी के ऊपर बहुत अच्छा इंटरेस्ट देखने को मिल जाता है। अगर आप HDFC Bank में खाता खोलना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इंटरेस्ट रेट भी बैंक का काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है अगर आप एफडी करवा लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बैंक के बड़े अच्छे इंश्योरेंस के प्लान हैं। आप हेल्थ इंश्योरेंस, आप लाइफ इंश्योरेंस और अपनी व्हीकल थर्ड पार्टी की इंश्योरेंस भी आप करवा सकते हैं। तो सभी प्रकार की इंश्योरेंस यहाँ पर बैंक में की जाती है। आपको सेविंग अकाउंट खुलवाने के बाद आपको ये सारी सर्विस और सुविधाएं वहाँ पर अकाउंट में देखने को मिल जाएंगी। आप जब चाहे बैंक के अधिकारियों को कॉल करें और आपके घर आकर सारी सर्विस आपको डोर टू स्टेप मिलने वाली है। आजकल कोविड नाइन्टीन के चलते यहाँ पर ज़्यादातर बैंक जो है आपको डोर टू स्टेप सर्विस का ऑप्शन देते हैं और आपके घर आकर ट्रांजैक्शन भी कर जाते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने HDFC Bank के ऊपर नए क्रेडिट कार्ड जारी करने से संबंधित बैन लगाया हुआ था।
अब जो है आरबीआई ने इस बैन को हटा लिया है। अब HDFC Bank नए क्रेडिट कार्ड जारी कर सकता है। अगर आपका सेविंग अकाउंट अभी तक HDFC Bank में नहीं है तो आपको क्रेडिट कार्ड यहाँ पर बहुत ही कम चांसेस है आपको मिले। अगर आप अकाउंट खुलवा लेते हैं तो आपको छः महीने के बाद HDFC Bank का यहाँ पर ऑफर क्रेडिट कार्ड का मिल जाएगा। अगर आप वैसे आपका इनकम सोर्स अच्छा है, आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है, तब आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। जो भी आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, सभी प्रकार के आपको क्रेडिट कार्ड के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहां पर जाकर चेकआउट जरूर करिए। अभी जो है यहां पर सभी को बेनिफिट मिलेगा क्रेडिट कार्ड का, तो आज ही आपको यहां पर सेविंग अकाउंट खोलना चाहिए। अब बात करते हैं, मैंने यहाँ पर इस वीडियो में अभी तक आपको सारे फीचर और बेनिफिट के बारे में बता दिया है। अब बात करते हैं अकाउंट खोलने के बाद आपको क्या नुकसान होंगे, ये यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है। अगर आप यहाँ पर अकाउंट का सही इस्तेमाल करते हैं तो आपको कोई भी नुकसान नहीं होता है। अगर आप यहाँ पर अकाउंट के विपरीत चलते हैं, बैंक की टर्म एंड कंडीशन के अगर आप उल्टा चलते हैं तो आपको काफ़ी सारे नुकसान भी उठाने पड़ सकते हैं। चलिए अब डिटेल में इसको हम कवर करते हैं, क्या-क्या नुकसान आपको अकाउंट खोलने के बाद होने वाले हैं। तो सबसे पहले नुकसान की बात करते हैं। जब भी आप अपना सेविंग अकाउंट HDFC Bank में खोलेंगे तो आपको यहाँ पर जगह के हिसाब से बैलेंस मेंटेन करने के लिए बोला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, HDFC Bank में जीरो बैलेंस के साथ अकाउंट ओपन नहीं होता है। यहाँ पर आपको मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करके चलना होता है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपया मेंटेन करना है। अगर आप यहाँ पर सेमी अर्बन हैं तो यहाँ पर आपको पच्चीस सौ, अर्बन के केस में पाँच हज़ार और यहाँ पर मेट्रो के केस में यहाँ पर आपको दस हज़ार या फिर इससे ज़्यादा भी आपको बैलेंस की ऑप्शन नज़र आ जाएगी। तो HDFC Bank जो है यहाँ पर जीरो बैलेंस के साथ अकाउंट खोलने की सुविधा नहीं देता है। अगर आप यहाँ पर बैलेंस शॉर्टफॉल करते हैं तो आपको चार्जेस भी लगाए जाते हैं। चार्जेस की लिस्ट काफ़ी लंबी है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दी है। अगर आपके पास समय है तो आप वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे नुकसान की। अगर आप HDFC Bank में खाता खोलते हैं तो आपको क्रेडिट कार्ड का ऑफर भी मिलता है। अगर आप क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं तो आप 50 दिन तक क्रेडिट कार्ड के जो ऊपर जो आपको लिमिट मिलती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट का यूज़ कर लिया और आपने पेमेंट नहीं किया तो आपको बैंक यहाँ पर अच्छे खासे चार्जेस लगा देता है, जिसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो यहाँ पर जब भी आप क्रेडिट कार्ड लें HDFC Bank से तो आपको यहाँ पर समय सर पैसे वापस करने हैं बैंक को, नहीं तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे चार्जेस बैंक के द्वारा लगाए जाते हैं। अब दोस्तों अगले नुकसान के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप HDFC Bank में खाता खोलते हैं तो यहाँ पर आपको 500 प्लस जीएसटी के रूप में यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड इशू करके दिया जाता है। डेबिट कार्ड के चार्जेस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं, आप देख सकते हैं। अगर आप नॉर्मल कोई भी सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको वन सेवेंटी रुपीज़ वाला डेबिट कार्ड इशू करके दिया जाता है, पर इस बैंक के द्वारा आपको मिलेनिया डेबिट कार्ड इशू करके दे दिया जा रहा है आजकल। तो इसके, इसकी वजह से आपको यहाँ पर five hundred rupees plus GST लगता है। तो यहाँ पर मैंने आपको चार्जेस के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको HDFC Bank के सेविंग अकाउंट के पूरे फ़ायदे और नुकसान के बारे में बता दिया है। अब लास्ट में मेरा ओपिनियन बचता है कि आपको HDFC Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा बैंक के बारे में। HDFC Bank भारत में नंबर वन बैंक है सर्विस के मामले में, और यहाँ पर आपको जब भी आप अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको बड़ी ही शानदार सर्विस मिलेगी। जब भी आप बैंक में विजिट करेंगे तो आपको एम्प्लॉय बड़े अच्छे तरीके से ट्रीट करेंगे। इस वीडियो में मैंने आपको यहाँ पर पूरे बेनिफिट और चार्जेस के बारे में जानकारी दी है, पर आजकल तकरीबन सभी बैंकों में ये चार्जेस एप्लीकेबल हैं। अगर आप कैश विड्रॉल करते हैं तब भी आपको चार्जेस देने होते हैं, अगर आप कैश विड्रॉल की लिमिट एक्सीड करते हैं तब भी आपको चार्जेस लगा दिए जाते हैं। एटीएम के ऊपर भी आपको चार्जेस लगाए जाते हैं, अगर आप फाइव ट्रांजैक्शन से ज़्यादा करते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़ काफ़ी सारे बैंक जो है चार्ज कर लेते हैं। पर यहाँ पर अगर बात करें HDFC Bank की, तो मैं यहाँ पर सबसे पहले बैंक का रिव्यू देता हूँ आपको। अगर आप HDFC Bank की बात करें तो भारत का नंबर वन बैंक है, सर्विस के मामले में बड़ा ज़्यादा अच्छा है और काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड बैंक ये माना गया है। अगर आप इन्वेस्टमेंट की बात करें तो आप यहाँ पर एफडी से लेकर इंश्योरेंस तक की इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आपको कोई भी दिक्कत परेशानी वाली बात इस बैंक के साथ नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर पर्सनली बात करें HDFC Bank में अगर आपको मिनिमम एवरेज बैलेंस मेंटेन करना पड़ रहा है तो कोई बात नहीं, आपको यहाँ पर फैसिलिटी भी टॉप क्लास की ही मिलती है। अगर आप किसी दूसरे बैंक से कंपेयर करें तो यहाँ पर आपको ज़्यादा ही बेनिफिट मिलेगा। अगर आप अपने इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करते हैं तो आप उसका नेट बैंकिंग के थ्रू जाकर आप उसे ई वेरीफाई भी कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन जो है एच डी एफ सी की बैंक की आपको नेट बैंकिंग में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, मेरा यहाँ पर सीधा सीधा ओपिनियन है कि आपको HDFC Bank में खाता जरूर खोलना चाहिए। ये बैंक काफ़ी भरोसेमंद है और काफ़ी आपको अच्छी सर्विस दे रहा है। तो अगर आपका अभी तक खाता नहीं है HDFC Bank में तो आप खोल सकते हैं। लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी तक इस वीडियो पे बने हुए हैं, लाइक करना भूल गए हैं तो प्लीज़ पहले लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इस तरह के वीडियो लेकर आते ही रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करेंगे तो हमें इस तरह के वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप बेल आइकन ऑन करेंगे तो आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।